एक एक पाई कमाने के लिए आदमी को कितनी मेहनत करनी पड़ती है, इसीलिए हमारी कोशिश ये होती है कि आपकी एक एक पाई बचाने वाली हर सूचना आप तक समय रहते पहुंचा दें। आज हर मोबाइल में इंटरनेट है, लेकिन इसके बावजूद ब्रॉडबैंड हर घर की जरूरत है। टेलीविजन है तो DTH सेवा चाहिए ही चाहिए। ट्राई के नए दिशा निर्देशों के बाद DTH के प्लान इतने महंगे हो गए हैं कि हर आदमी परेशान है। लेकिन अगर यहां आपकी जेब को थोड़ी राहत मिल जाए तो मजा सा आ जाए। खबर है कि Reliance Jio Gigafiber सेवा बहुत जल्द आपके लिए राहत लेकर आने वाली है। बहुत दिनों से चर्चा चल रही है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि अगले महीने Reliance के AGM में jio फाइबर सेवा लॉन्च कर दी जाएगी। सवाल यह है कि आखिर इसमें क्या राहत मिलने वाली है, कैसे आपकी जेब पर बोझ कम होगा। Reliance ने तो अपनी ओर से सार्वजनिक तौर पर अभी किसी प्लान का ऐलान नहीं किया है, लेकिन जो खबरें छन छन कर आ रही हैं उनके मुताबिक Jio ट्रिपल प्ले प्लान नाम से योजना लेकर आ रहा है। इसमें ब्रॉडबैंड, लैंडलाइन और DTH सेवा तीनों शामिल होंगी। सबसे सस्ता प्लान होगा हर महीने करीब 600 रुपए का। इसके तहत 100 Mbps की स्पीड से हर महीने 100 GB data मिलेगा। इसके अलावा डेटा खत्म हो जाने पर 40 GB bonus मिलेगा। DTH सेवा का नाम jio होम टीवी होगा और ये IPTV होगा, यानी इंटरनेट के जरिए चलेगा। IPTV पर ट्राई के नियम लागू नहीं होते। लैंडलाइन से फ्री कॉल करने की सुविधा भी उपलब्ध होगी। जाहिर है जिस दिन से ये सेवा लॉन्च हो जाएगी, न केवल ब्रॉडबैंड बल्कि DTH की दुनिया में हड़कंप मच जाएगा। दूसरी कंपनियां भी अपनी सेवाओं की कीमतें घटाने पर मजबूर हो जाएंगी, ठीक उसी तरह जैसे Jio सिम लॉन्च होने के बाद दूसरी मोबाइल कंपनियों ने अपने प्लान सस्ते कर दिए थे। अभी Jio गीगा फाइबर का ट्रायल चल रहा है। एक मुश्त 4500 और 2500 रुपए देकर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और फिलहाल इन सेवाओं का मुफ्त लाभ उठा सकते हैं। 4500 रुपए देकर सदस्य बनने वालों को 1000 Mbps की स्पीड मिलती है, जबकि 2500 पर 50 Mbps की स्पीड मिलती है।